एक चीज़ और, पिछले दिनों दो हिकअप्स हैं, बड़ी बात नहीं है वैसे तो बड़ी हिस्ट्री में, लेकिन कनाडा और मालदीव्स दो घटनाएँ ऐसी हुई जो बड़ी अजीबो गरीब थी। दोनों से भारत के संबंध अच्छे हैं। तो अगर मैं सवाल को ओवर सिंप्लीफाई करूँ और ये पूछूँ कि क्या मैं मालदीव जाऊँ?
नहीं, देखिए ऐसा है, आपने ये नहीं पूछा कि अब मैं कनाडा जाऊँ, हाँ।
दोनों।
नहीं देखिए ऐसा है, जो कनाडा का विषय जो है, कनाडा का विषय ये है कि कुछ सालों से वो अपने राजनीति में ये जो जो अलगाववादी, जो मैं कहूँगा आतंकवादी जो विचारधारा जो है, इसको उन्होंने जा बहुत स्पेस दिया है। उनके पॉलिटिक्स, ये उनकी पॉलिटिक्स की मैं कहूँगा एक कमज़ोरी, और उसके कारण वहाँ बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, घटनाएँ हुई हैं जो होनी नहीं चाहिए थी। अब जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, उनके प्रधानमंत्री ने हमारे बारे में पब्लिक में एक आरोप लगाया था। उसके पहले प्रधानमंत्रियों की मुलाकात भी हुई थी, यहाँ हुई थी और मैं प्रस्तुत था उसमें। तो हमारी पोजीशन ये थी कि देखिए, अगर आप आपके मन में कुछ कुछ सोच है, कुछ आपको कुछ सूचना मिली है, आपकी कुछ चिंता है, तो बेशक आप हमें बताइए। अगर आप पूरा नहीं बताना चाहते, कुछ तो बताइए, कि ताकि हम अपने साइड से इसको इसकी जांच करवाएं। उन्होंने कुछ शेयर नहीं किया और वो पब्लिक में उन्होंने आरोप लगाया। इसकी कंपैरिजन मैं आपको देता हूँ यूएस के साथ। यूएस ने हमें कहा कि देखिए, हमें लगता है कि कुछ क्रिमिनल्स हैं जिनका कुछ उनकी कुछ गतिविधियां हैं, हमें कुछ सूचना मिली थी, हमने इसको रोका है, हम आपको जितना सूचना हम दे सकते हैं, इंफॉर्मेशन हम आपको देंगे, आप अपने साइड से हमें बताइए आपको क्या मिलता है और हम इस पर कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं। और जो जिस किस्म से कैनेडियन पॉलिटिक्स में ये ये सेपरेटिज्म, एक्सट्रीमिज्म, वायलेंस, उनको जो स्पेस दिया गया है, वो आप अमेरिका में नहीं देख रहे। तब भी अमेरिका में कुछ प्रॉब्लम है, ये नहीं कि प्रॉब्लम नहीं है, पर फ़र्क है, उनके पॉलिटिक्स में फ़र्क है और उनके अप्रोच में भी फ़र्क है, और जिस तरह से उन्होंने रिश्तों को हैंडल किया उसमें भी फ़र्क।